नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Viplav Stocks में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Crompton Greaves Consumer Electricals Limited के बारे में। अच्छा Return देने वाला Stock है आपको बता दूं तो आप अगर इस Stock में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो या फिर इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हो तो वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में इसी Stock के बारे में लगभग मैं पूरी जानकारी देने की कोशिश किया हूं, तो वीडियो को पूरा देखेगा तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे इसके Valuation की। तो Valuation में सबसे पहले मार्केट कैपिटलाइजेशन है, मार्केट कैप देखते हैं तो मार्केट कैपिटलाइजेशन पच्चीस हज़ार सात सौ बत्तीस दशमलव पंद्रह करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। इसका हम ईपीएस देखेंगे तो यहाँ पे हम स्टैंड अलोन डेटा देखेंगे, कंसोलिडेटेड डेटा हम नहीं देखेंगे। तो स्टैंड अलोन डेटा में ईपीएस सात दशमलव तीस का ईपीएस है। Dividend परसेंटेज अभी जीरो अभी अवेलेबल नहीं है। पीसी तिरपन दशमलव जीरो पाँच का पीसी है। Dividend यील्ड परसेंटेज भी जीरो अवेलेबल नहीं है। पी की बात करते हैं, Stock का जो पी है वो छप्पन दशमलव सत्रह का Stock का पी है। फेस वैल्यू दो का फेस वैल्यू है। प्राइस टू बुक रेशियो है, प्राइस बुक उन्नीस दशमलव चालीस का प्राइस टू बुक रेशियो है। बीटा जीरो दशमलव अट्ठावन का बीटा है। बुक वैल्यू इक्कीस दशमलव चौदह का बुक वैल्यू है। इंडस्ट्री पी चौहत्तर दशमलव इकतालीस का इंडस्ट्री पी है। तो यहाँ पर हम Stock का पी भी देखेंगे तो Stock का पी छप्पन दशमलव सत्रह का Stock का पी था। तो Stock का पी आप देख सकते हो इंडस्ट्री पी से लो है यानी कम है, तो ये पॉजिटिव पॉइंट माना जाएगा। किसी भी Stock का पी अगर उसको इंडस्ट्री पी से लो यानी कम होता है तो पॉजिटिव माना जाता है। अगर Stock का पी इंडस्ट्री पी से हाई यानी ज़्यादा होता है तो नेगेटिव माना जाता है। तो इस Stock के लिए पॉजिटिव पॉइंट है कि Stock का पी इंडस्ट्री पी से लो यानी कम है। डिलीवरल परसेंटेज सात दशमलव साठ दशमलव इकतीस का डिलीवरल परसेंटेज है, यानी सिक्सटी पॉइंट थ्री वन का थ्री वन का डिलीवरल परसेंटेज है। बीस परसेंट से ज़्यादा का डिलीवरल परसेंटेज अच्छा माना जाता है, तो बीस परसेंट से कहीं ज़्यादा डिलीवरल परसेंटेज काफ़ी अच्छी बात है। तो ओवरऑल Valuation देखा जाए तो Valuation यहाँ पे अच्छा माना जाएगा। Dividend परसेंट और Dividend यील्ड परसेंट अवेलेबल नहीं है वैसे, लेकिन Stock का जो पी है वो इंडस्ट्री पी से लो है, ये पॉजिटिव पॉइंट है और डिलीवरेबल परसेंटेज भी अच्छा है। तो ओवरऑल Valuation को अच्छा ही मानेंगे। इसका चलिए चलते हैं इसके Shareholding Pattern पे। तो Shareholding Pattern में दिसंबर 2020 और सितंबर 2020 का डेटा अवेलेबल है। तो सबसे पहले बात करेंगे प्रमोटर्स की। तो प्रमोटर्स सितंबर 2020 में छब्बीस दशमलव उन्नीस परसेंट Share प्रमोटर्स के पास थे। वहीं दिसंबर 2020 में सत्रह दशमलव बयालीस परसेंट Share जो है प्रमोटर्स के पास है। उसके बाद बात करेंगे प्लेसर की। प्लेसर वो होते हैं जो प्रमोटर अपने Share गिरवी रखते हैं उसको प्लेसर कहा जाता है। तो प्लेसर सितंबर 2020 में पैंसठ दशमलव अट्ठावन परसेंट Share प्लेस देने गिरवी रखे हुए थे प्रमोटर्स के। वहीं दिसंबर 2020 में पैंसठ दशमलव उनसठ परसेंट Share जो है प्लेस देने गिरवी रखे हुए प्रमोटर्स के। तो एक नेगेटिव पॉइंट माना जाएगा, क्योंकि किसी भी Stock के Shareholding Pattern में प्लेसर होना नहीं, प्रमोटर्स अगर अपने Share गिरवी रखते तो इस Stock के लिए नेगेटिव पॉइंट माना जाता है। तो इस Stock के लिए नेगेटिव पॉइंट्स है कि प्रमोटर्स ने प्रमोटर्स ने अपना Share गिरवी रखे, प्लेसर है। तो इसके बाद बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर की, जो कि एफ आई यानी फॉरेन इन्वेस्टर, किसी भी Stock के लिए इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर है। तो इनके इनकी जो होल्डिंग है इस Stock में सितंबर 2020 में तीस दशमलव बत्तीस परसेंट Share फॉरेन इन्वेस्टर के पास थे। वहीं दिसंबर 2020 में बयालीस दशमलव छब्बीस परसेंट Share जो फॉरेन इन्वेस्टर के पास है।
बात करेंगे डीआई की, तो डीआई सितंबर 2020 में छब्बीस दशमलव जीरो चार परसेंट Share डीआई था, वहीं दिसंबर 2020 में उनतीस दशमलव छियासठ परसेंट Share जो डीआई है। इसके बाद बात करेंगे एक और इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर की जो कि एमएफ यानी म्यूचुअल फंड कंपनीज। ये भी किसी भी Stock के लिए इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर है और किसी भी Stock में इन्वेस्टमेंट करने से पहले उस Stock के बारे में अच्छे से रिसर्च और एनालिसिस जरूर करती है म्यूचुअल फंड कंपनीज, तभी जाके किसी Stock में इन्वेस्टमेंट करती है। इनकी जो इनकी जो होल्डिंग है सितंबर 2020 में चौबीस दशमलव पचहत्तर percent share mutual fund companies के पास थे, वहीं दिसंबर 2020 में सत्ताईस दशमलव उनहत्तर परसेंट Share जो म्यूचुअल फंड कंपनीज के पास है। बात करेंगे अदर्स की, तो अदर्स सितंबर 2020 में सत्रह दशमलव पैंतालीस परसेंट Share अदर्स के पास थे, वहीं दिसंबर 2020 में दस दशमलव छियासठ परसेंट Share जो अदर्स के पास है। तो ये पूरा Shareholding Pattern है। तो ओवरऑल Shareholding Pattern देखा जाए ठीक ठाक Shareholding Pattern है, क्योंकि यहाँ पे एक नेगेटिव पॉइंट है कि प्रमोटर्स का आप देख सकते हो काफी पैंसठ दशमलव उनसठ परसेंट Share प्लेस्ड है, गिरवी रखे हुए, तो एक नेगेटिव पॉइंट है। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर है foreign investor, mutual fund companies, इन, इनकी अच्छी खासी होल्डिंग है इस Stock पे आप देख सकते हो, तो ये पॉजिटिव पॉइंट है। तो ओवरऑल Shareholding Pattern ठीक ठाक ही मानेंगे। इसका चले चलते हैं इसका लास्ट थ्री क्वार्टर का जो रिजल्ट था, रिजल्ट मैं आप लोग दिखा देता हूँ। तो लास्ट थ्री क्वार्टर का रिजल्ट में दिसंबर 2020, सितंबर 2020 और जून 2020 का डेटा अवेलेबल है। तो सबसे पहले बात करेंगे सेल्स की, तो सेल्स जून 2020 में 720 करोड़ का सेल्स था, वहीं सितंबर 2020 में 1213 करोड़ का सेल्स था। तो जून से सितंबर में सेल्स इंक्रीज हुआ नहीं बढ़ा है। वैसे जून के क्वार्टर का रिजल्ट लगभग हर कंपनी का खराब गया था, क्योंकि कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस की वजह से इंडियन गवर्नमेंट ने लॉकडाउन लगा था और जून के क्वार्टर में, तो इस वजह से जून के क्वार्टर का रिजल्ट लगभग हर कंपनी का खराब गया। तो इस कंपनी का सेल्स काफ़ी कम था तो जून के क्वार्टर में। और दिसंबर 2020 का जो सेल्स था एक हज़ार तीन सौ अड़तालीस करोड़ का सेल्स था, तो सितंबर से इंक्रीज हुआ और जून से भी इंक्रीज हुआ। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि यहाँ पे आप देख सकते हो quarter by quarter sales increase होते हुए गया, यानी ऊपर चढ़ते हुए गया। बात करेंगे नेट प्रॉफिट की, तो सबसे नीचे सबसे बॉटम में नेट प्रॉफिट है। तो नेट प्रॉफिट जून 2020 में चौहत्तर करोड़ का नेट प्रॉफिट था। तो आप देख सकते हैं सेल्स और जो सेल्स था जून 2020 के क्वार्टर में, उस अकॉर्डिंग नेट प्रॉफिट भी आप देख सकते हो कम ही है। और सितंबर 2020 का जो नेट प्रॉफिट एक सौ इकतालीस करोड़ का नेट प्रॉफिट था, तो आप देख सकते हो जून से नेट प्रॉफिट सितंबर में इंक्रीज हुआ है। यानी इस कंपनी का भी आप देख सकते हो जून के क्वार्टर का रिजल्ट उतना खास नहीं गया। वैसे लगभग हर कंपनी का आप देख सकते हो नेट प्रॉफिट माइनस में गया था। ये अच्छी बात है कि इस कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो प्लस में। और दिसंबर 2020 का जो नेट प्रॉफिट एक सौ इक्यावन करोड़ का है, तो सितंबर से इंक्रीज हुआ और जून से भी इंक्रीज हुआ, तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट भी क्वार्टर बाय क्वार्टर इंक्रीज होते हुए गया। तो काफ़ी अच्छी बात है कि सेल्स और नेट प्रॉफिट दोनों ही क्वार्टर बाय क्वार्टर इंक्रीज हुआ है। आने वाले क्वार्टर में कंपनी इससे भी अच्छा बेटर परफॉर्मेंस देने की कोशिश करेगी। इसका चले चलते हैं इसके Balance Sheet के ऊपर। तो Balance Sheet में मार्च 2020 और मार्च 2019 का डेटा अवेलेबल है। तो सबसे पहले बात करेंगे टोटल Share कैपिटल की। तो टोटल Share कैपिटल मार्च 2019 में एक सौ पच्चीस दशमलव चालीस करोड़ का टोटल Share कैपिटल था, वही मार्च 2020 में एक सौ पच्चीस दशमलव छियालीस करोड़ का टोटल Share कैपिटल है। बात करेंगे नेटवर्थ की, तो नेटवर्थ मार्च 2019 में एक हज़ार अट्ठानवे दशमलव अड़तालीस करोड़ का नेटवर्थ था, वही मार्च 2020 में एक हज़ार चार सौ सड़सठ दशमलव अस्सी करोड़ का नेटवर्थ है। बात करेंगे टोटल डेट की, यानी कंपनी को और कर्जा कितना था। टोटल डेट मार्च 2019 में तीन सौ उनचास दशमलव छब्बीस करोड़ का टोटल डेट था, नहीं कर्जा था।
भाई मार्च 2020 में एक सौ उनासी दशमलव बहत्तर करोड़ का टोटल डेट यानी कर्जा रह गया। तो आप देख सकते हो कंपनी ने अपना जो टोटल डेट यानी कर्जा उसको रिड्यूस किया, तो काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस किया। धीरे धीरे डेट फ्री होगी कंपनी और अच्छे से ग्रोथ कर पाएगी, क्योंकि कर्जा नहीं देना पड़ेगा, वो पैसा अपने ग्रोथ पर लगा पाएगी कंपनी और अच्छे से ग्रोथ होगा। इसका चले चलते हैं इसका Chart के ऊपर। तो Chart में आपको बताना चाहूँगा कि आज संडे है, सैटरडे संडे मार्केट क्लोज रहता है, आपको पता ही है। ये जो क्लोजिंग प्राइस आपको दिख रहा है फ्राइडे का क्लोजिंग प्राइस है पाँच फरवरी का। पाँच फरवरी का Stock चार सौ आठ रुपये पैंतालीस पैसे पे क्लोज हुआ था, चार रुपये पचहत्तर पैसे नीचे जाके बंद हुआ, एक दशमलव पंद्रह परसेंट की गिरावट रही थी। बात करेंगे पिछले पाँच दिन का परफॉर्मेंस की, तो पिछले पाँच दिन में नेगेटिव Return दिया, one point zero nine percent का नेगेटिव Return दिया, यानी एक दशमलव जीरो नौ परसेंट का नेगेटिव Return पिछले पाँच दिन का। चार रुपये पचास पैसे पिछले पाँच दिन में Stock नीचे गया। पिछले एक महीने की बात करें तो पॉजिटिव Return है two point zero seven percent का पॉजिटिव Return है, यानी दो दशमलव जीरो सात परसेंट का पॉजिटिव Return पिछले एक महीने का। आठ रुपये तीस पैसे पिछले एक महीने में Stock ऊपर गया। पिछले छह महीने की बात करें तो पॉजिटिव Return और अच्छा Return है, fifty seven point two two percent का पॉजिटिव Return है, यानी सत्तावन दशमलव बाईस परसेंट का पॉजिटिव Return पिछले छह महीने का। एक सौ अड़तालीस रुपये पैंसठ पैसे पिछले छह महीने में Stock ऊपर गया है। ईयर टिल डेट की बात करें एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर अब तक की, तो eight point zero four percent का पॉजिटिव Return है, यानी आठ दशमलव जीरो चार परसेंट का positive return year till date का। तीस रुपये चालीस पैसे एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर अब तक Stock ऊपर गया। बात करेंगे पिछले एक साल की, तो पिछले एक साल का भी पॉजिटिव Return है, forty five point twelve percent का पॉजिटिव Return है पिछले एक साल का, यानी पैंतालीस दशमलव बारह परसेंट का पॉजिटिव Return पिछले एक साल का है। एक सौ सत्ताईस रुपये पिछले एक साल में Stock ऊपर गया है। पिछले पाँच साल की बात करें तो पिछले पाँच साल का भी पॉजिटिव Return है और अच्छा Return है, two zero one point five five percent का पॉजिटिव Return, यानी दो सौ एक दशमलव पचपन परसेंट का पॉजिटिव Return है पिछले पाँच साल का। दो सौ तिहत्तर रुपये पिछले पाँच साल में Stock ऊपर गया, पाँच साल में जो Return दिया दो सौ एक दशमलव पचपन परसेंट का अच्छा Return ही मानेंगे। बात करेंगे मैक्सिमम Chart के लिए लॉन्ग टर्म की, तो आपका तो, तो पिछले पाँच साल का Chart है, इसका लॉन्ग टर्म Chart माना जाएगा, क्योंकि आप देखो मई दो हज़ार सोलह में Stock लिस्ट हुआ था और फरवरी दो हज़ार इक्कीस चल रहा था, आप पाँच साल ही मान के चलिए, तो पाँच साल आप देखो तो पाँच साल में दो सौ एक दशमलव पचपन परसेंट का पॉजिटिव Return, बहुत ही अच्छा Return और ज़बरदस्त Return है। जो आने वाले टाइम में भी इस तरीके का Return दे सकता है। लॉन्ग टर्म के नजर से आप Stock में जा सकते हो। Chart पैटर्न की बात करें तो Chart पैटर्न भी ठीक ही आप देख सकते हो, एक ही ट्रेंड में ऊपर जाता हो, ऐसा नहीं है कि एकदम ऊपर गया फिर नीचे गया, लेकिन एक ही ट्रेंड में धीरे धीरे करते Stock ऊपर जा रहा है। तो आने वाले आपको तो दो सालों में Stock आपको अच्छा Return, जबरदस्त Return दे सकता है। इसका चले चलते हैं एनएसई का ऑफिशियल वेबसाइट पे, बाकी जानकारी वहाँ पर देता हूँ मैं आप लोगों को। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एनएसई का ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं हम। पाँच फरवरी चार बजे तक का डेटा आपको दिख रहा होगा, पाँच फरवरी चार बजे तक का डेटा। और फ्राइडे को यानी पाँच फरवरी का Stock आठ चार सौ आठ रुपये पैंतालीस पैसे पे क्लोज हुआ था। प्रीवियस क्लोज हुआ था चार सौ तेरह रुपये बीस पैसे का था। ओपन जो हुआ था फ्राइडे को चार सौ चौदह रुपये पचास पैसे पे हुआ था। हाई जो लगा था चार सौ इक्कीस रुपये का लगा था। लो जो लगा था चार सौ छः रुपये पैंसठ पैसे का। क्लोज एडजस्ट प्राइस चार सौ दस रुपये पाँच पैसे का है। Fifty two week high, fifty two week low देखेंगे तो फिफ्टी टू वीक हाई आपको ग्रीन कलर में दिख रहा होगा, जो कि है चार सौ छप्पन रुपये का। बाईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को लगा है। फिफ्टी टू वीक लो की बात करते हैं तो एक सौ सतहत्तर रुपये तीस पैसे का, जो कि तेईस मार्च दो हज़ार बीस को लगा था। बात करेंगे सिक्योरिटी व Delivery पोजीशन की, तो पाँच फरवरी यानी फ्राइडे का चार बजे तक का डेटा अवेलेबल है।
तो फ्राइडे फ्राइडे का चार बजे तक का डेटा में टोटल क्वांटिटी जो ट्रेड हुआ था वो eleven lakh fifty seventy five thousand four hundred fifteen quantity total trading हुई थी, यानी ग्यारह लाख पचहत्तर हज़ार चार सौ पंद्रह क्वांटिटी की टोटल ट्रेडिंग हुई थी। और उसमें जो डिलीवरल क्वांटिटी रही है वो six lakh seventy four thousand six hundred fifty four quantity की डिलीवरी हुई है, यानी छः लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ चौवन क्वांटिटी की टोटल डिलीवरी हुई थी। और percentage of delivery quantity fifty seven point forty यानी सत्तावन दशमलव चालीस परसेंट की डिलीवरी तो काफ़ी अच्छा ज़बरदस्त डिलीवरी मानी जाएगी। ट्वेंटी परसेंट उससे ज़्यादा की डिलीवरी अच्छी मानी जाती है, उससे कहीं ज़्यादा डिलीवरी हुई है तो काफ़ी अच्छी बात है। इसके बाद बात करते हैं इसने जो Dividend दिया वो कब दिया, कितना दिया, ये भी मैं आप लोग बता देता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसने जो लास्ट Dividend दिया है वो तीन नवंबर 2020 को दिया, जो कि तीन रुपये पर Share का था। अट्ठारह जुलाई 2019 को दो रुपये पर Share Dividend दिया था। उन्नीस जुलाई 2018 को एक रुपये पचहत्तर पैसे पर Share Dividend दिया था। बीस जुलाई 2017 को एक रुपये पचास पैसे पर Share Dividend दिया था। तो ये थे इसने जो लास्ट चार Dividend दिया वो कब दिया, कितना दिया बता चुका हूँ। और इस Stock के जितनी भी जानकारी मेरे पास थी मैंने आप लोगों को दे दिया। लास्ट में डिसीजन आपको लेना कि आपको Stock में इन्वेस्टमेंट करना है, Stock को इग्नोर करना है। लास्ट में आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए। ऐसे Stock Market से रिलेटेड हम वीडियो लाते रहते हैं तो प्लीज अपना सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। अगर आपकी कोई क्वेरी तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, वहाँ पर जरूर रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। आपका कोई सजेशन हमारे चैनल को लेकर कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। एंड आई होप रिक्वेस्ट कर आपने सब्सक्राइब कर दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मिलता है अगले वीडियो में। जय हिंद।